अगर आपने वज़ीरएक्स में अपना अकाउंट क्रिएट किया है और केवाईसी डिटेल्स सबमिट करने के बाद आपका केवाईसी वेरिफिकेशन अभी तक पेंडिंग में है और आपका अकाउंट वेरीफाई नहीं हुआ है या केवाईसी डिटेल्स रिजेक्ट कर दिया गया है। इसके अलावा अगर आपका वज़ीरएक्स अकाउंट सक्सेसफुली वेरीफाई हो गया है और उसके बाद जब आप इसमें अपना बैंक अकाउंट या फिर यूपीआई आईडी ऐड कर रहे हैं तो उसका वेरिफिकेशन स्टेटस पेंडिंग आ रहा है, तो ये सभी प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व करना है और किस वजह से केवाईसी या बैंक अकाउंट वेरीफाई नहीं हो पा रहा है, ये सब इस वीडियो में लाइव प्रूफ के साथ आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक मेरे YouTube channel Tech with UF को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पर टिक कर दें ताकि आने वाली इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसके अलावा लेटेस्ट अपडेट और कैशबैक ऑफर के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप अपने वज़ीरएक्स एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ वेरीफाई your account पर क्लिक करने के बाद अगर आपके सामने इस तरह से केवाईसी डिटेल्स रिसीव का मैसेज शो हो रहा है तो इसका मतलब आपका केवाईसी वेरिफिकेशन अभी पेंडिंग में है। जनरली केवाईसी verification 2 से 3 वर्किंग डेज के अंदर कंप्लीट हो जाती है, लेकिन इधर कुछ दिनों से वज़ीरएक्स में काफ़ी ज़्यादा लोग अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं, जिसकी वजह से केवाईसी डिटेल्स या बैंक वेरिफिकेशन में डिले हो रहा है। अगर आपका अकाउंट वेरिफिकेशन में ज़्यादा डिले हो रहा है तो आपको क्या करना है जिससे कि आपकी केवाईसी डिटेल्स या बैंक वेरिफिकेशन जल्दी हो सके, वो मैं अब आपको बताने वाला हूँ। तो इसके लिए सिंपली आपको पहले अपने इस पेज का एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। इसी तरह से अगर यहाँ बैंकिंग एंड पेमेंट ऑप्शंस में बैंक अकाउंट या फिर यूपीआई आईडी ऐड करने के बाद आपका बैंक अकाउंट या फिर यूपीआई आईडी verification पेंडिंग में है और आपका बैंक अकाउंट या फिर यूपीआई आईडी सक्सेसफुली वेरीफाई नहीं हो रहा है तो आप इस पेज का स्क्रीनशॉट ले लेंगे। उसके बाद आपको एप्लीकेशन के होम पेज पर आ जाना है। होम पेज पर आने के बाद ऊपर यहाँ प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद स्क्रॉल करके सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको सपोर्ट एंड कॉन्टैक्ट अस का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली इस पर क्लिक करके क्रोम ब्राउज़र में इसे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद क्रोम ब्राउज़र में वज़ीरएक्स का कुछ इस तरह से पेज डिस्प्ले होगा। ऊपर यहाँ राइट साइड में कॉन्टैक्ट अस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद ये पेज ओपन होगा। नीचे यहाँ सबमिट अ रिक्वेस्ट में आपको वज़ीरएक्स से रिलेटेड कई सारे इशू देखने को मिल जाएंगे, तो इनमें से आपका जो इशू है उसे चूज़ कर लेंगे। जैसे अगर आपका केवाईसी या बैंक और यूपीआई वेरिफिकेशन से रिलेटेड इशू है तो इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना ईमेल एड्रेस डालेंगे, जो ईमेल एड्रेस आपने वज़ीरएक्स में अकाउंट ओपन करने के टाइम दिया था। उसके बाद यहाँ इशू टाइप में आपको ये सिलेक्ट करना है कि वज़ीरएक्स में आपको क्या इशू आ रहा है। जैसे अगर आपको केवाईसी वेरिफिकेशन का इशू आ रहा है तो फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, और अगर बैंक या फिर यूपीआई वेरिफिकेशन का इशू आ रहा है तो सेकंड ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल जैसे मुझे केवाईसी वेरिफिकेशन से रिलेटेड इशू आ रहा है तो फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको ये सिलेक्ट करना है कि केवाईसी पेंडिंग का या फिर केवाईसी रिजेक्टेड का इशू आ रहा है, तो मैं यहाँ पर KYC verification is pending select कर लेता हूँ। इशू टाइप सेलेक्ट करने के बाद नीचे सब्जेक्ट में आपको अपने इशू का सब्जेक्ट लिख देना है। जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि my account KYC verification is pending. उसके बाद डिस्क्रिप्शन में आपको थोड़ा डिटेल से अपने प्रॉब्लम के बारे लिख देना है कि मेरे केवाईसी से रिलेटेड सभी डॉक्यूमेंट अपलोड किए हुए काफ़ी दिन हो गए हैं, लेकिन अभी तक हमारा अकाउंट सक्सेसफुली वेरीफाई नहीं हुआ है। सो प्लीज़ जितना जल्द हो सके हमारा केवाईसी वेरिफिकेशन कंप्लीट करके अकाउंट वेरीफाई किया जाए। इस तरह से आप डिस्क्रिप्शन में अपने इशू के बारे थोड़ा डिटेल से लिख देंगे। यहाँ पर आपको जो लिखना है उसका एक डेमो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैंने दे दिया है, वहाँ से आप कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। सब्जेक्ट और डिस्क्रिप्शन डालने के बाद नीचे यहाँ पर आपको ऐड फाइल का एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर केवाईसी या बैंक वेरिफिकेशन का आपको जो इशू आ रहा है उसका स्क्रीनशॉट जो आपने ले रखा है उस फाइल को यहाँ ऐड फाइल पर क्लिक करके इसमें अटैच कर देंगे। फाइल अटैच करने के बाद नीचे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। सबमिट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपकी रिक्वेस्ट सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी और इसके कुछ ही घंटों के बाद आपका जो भी इशू होगा यानी केवाईसी या बैंक वेरिफिकेशन से रिलेटेड जो प्रॉब्लम आपको आ रही होगी उसे वज़ीरएक्स की सपोर्ट टीम की तरफ से सॉल्व कर दिया जाएगा। अगर इसके बाद भी आपका केवाईसी या बैंक वेरिफिकेशन सक्सेसफुली वेरीफाई नहीं होता है तो आप फाइव से सेवन वर्किंग डेज वेट कर लेंगे। उसके बाद आपका केवाईसी या बैंक अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। वज़ीरएक्स में इस टाइम काफ़ी ज़्यादा लोग अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं, जिसकी वजह से वेरिफिकेशन सक्सेसफुल होने में डिले हो रहा है, इसलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप कुछ दिन वेट कर लें, उसके बाद आपका जो इशू है वो सॉल्व हो जाएगा। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने उन दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें जिन्हें वज़ीरएक्स में अकाउंट क्रिएट करने के बाद केवाईसी या बैंक वेरिफिकेशन सक्सेसफुल होने में प्रॉब्लम आ रही है।